अच्छा जी, अब जो है वो हम देखते हैं कि इंसर्शन जो है वो किस तरह से होगी linked list के अंदर। तो सबसे पहले हमने जो है वो हेड के ऊपर इंसर्ट करना है और इसके लिए हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं। पहला स्टेप ये है कि हम चेक करेंगे हमारी List जो है वो एम्प्टी है कि नहीं है, और अगर List एम्प्टी है तब हम क्या करेंगे कि हम एक नई नोड क्रिएट कर देंगे हेड पे और उसके अंदर डाटा भी मौजूद होगा। लेकिन अगर List जो है वो एम्प्टी नहीं है तब हम क्या करेंगे, एक टेम्प्रेरी नोड बनाएंगे, उसके अंदर डाटा रखवाएंगे, उसको उसका जो नेक्स्ट पार्ट है उसको हम लिंक करवाएंगे अपने हेड के साथ, और उसके बाद हमारे जो टेम्प्रेरी नोड थी हम उसको अपना नया हेड कह लेंगे। चलिए हम उसको देखते हैं कि यार किस तरह से होता है। तो इनिशियली हमारे पास ये स्टेट होती है कि हेड जो है वो नल होगा, हमारी जो linked list है उसका हेड क्या होगा, नल होगा। इसका मतलब ये है कि जो हमारी List है वो क्या है, एम्प्टी है। चलिए अब हमने क्या करना है, हमने ऐड करना है ट्वेंटी फाइव हेड के ऊपर। तो ये वही सारे स्टेप्स जो हैं वो आ जाएंगे यहाँ पे। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि हमारी जो List है वो एम्प्टी है कि नहीं है। तो इनिशियली हमारे पास List जो है वो क्या हुई, एम्प्टी थी। हमने क्या किया, एक नया नोड बना दिया हेड पे और उसमें डाटा भी रखवा दिया। तो ये ट्वेंटी फाइव जो है वो इंसर्ट हो गया। नेक्स्ट अब हमने क्या करना है, थर्टीन को इंसर्ट करना है हेड पे। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम दोबारा से चेक करेंगे कि हमारी जो List है वो एम्प्टी है कि नहीं है। तो अभी जो है वो List एम्प्टी नहीं है। अब हम कहाँ पे आएंगे, स्टेप टू पे आ जाएंगे। List एम्प्टी नहीं थी, अब हम क्या करने लगे हैं, हम एक नई टेम्प्रेरी नोड हमने बना ली, अब उसमें डाटा आ गया नया थर्टीन। और अब हम क्या करेंगे, अब हमने लिंक करना है इसका नेक्स्ट पार्ट हेड के थ्रू। ऐसे हमने इसको लिंक कर दिया और उसके बाद जो हमारा नया हेड है हमने उसको इस नोड के ऊपर पॉइंट करवा देना है। तो ये कुल मिला के हमारे पास हेड के ऊपर इंसर्ट हो गया।